पुराने से पुराना कब्ज दूर करने का बहुत ही आसान और असरदार उपाय आज के वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ एनिमा की। आपने शायद ये शब्द पहले भी सुना होगा। ये एक ऐसी विधि है, एक ये एक ऐसा आयुर्वेदिक तरीका है जिसका इस्तेमाल आंतों की सफाई के लिए किया जाता है। इसमें इंजेक्शन की मदद से मल द्वार के अंदर तेल डाला जाता है जो 6 से 8 मिनट तक अंदर रहने के बाद धीरे-धीरे बाहर आ जाता है। इससे पेट के भीतर जमा पुराना और कड़ा मल बड़ी आसानी से बाहर आ जाता है। एनिमा विधि से गहराई से अच्छी तरह से हमारे आंतों की सफाई हो जाती है, जो स्वस्थ रहने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन एनिमा हमें हॉस्पिटल में, अस्पताल में करवाना पड़ता है। करवाने से पहले आपको अपने डॉक्टर से अच्छे से परामर्श ले लेना चाहिए कि आपको कौन सी सावधानियां बरतनी है। एनिमा करवाने से पहले आपको सुपाच्य भोजन ही करना होगा, गरिष्ठ भोजन का सेवन आपको नहीं करना है। सुपाच्य भोजन में आप जैसे खिचड़ी, पुलाव, दलिया या सलाद ही खा सकते हैं। एनिमा करवाने के बाद भी आपको सुपाच्य भोजन, हल्का फुल्का भोजन ही लेना है। और आपको बता दें, खिचड़ी सबसे उत्तम होती है। आप एनिमा करवाने से पहले भी और एनिमा करवाने के बाद भी खिचड़ी का सेवन कर सकते हैं। हाँ, डॉक्टर के परामर्श से आप अगले दिन रोटी, दाल, सब्जी का भी सेवन कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको डॉक्टर से परामर्श ले लेना होगा। अगर आप बहुत ज़्यादा कब्ज से परेशान हैं तो महीने में दो से तीन बार आप एनिमा करवा सकते हैं, क्योंकि बहुत से लोगों पर एक बार में एनिमा का कुछ खास फ़ायदा नहीं होता है, सही तरीके से आंतों की सफाई नहीं हो पाती है। एनिमा ट्रीटमेंट आयुर्वेदिक अस्पताल में बिल्कुल फ्री है। शायद ही कोई आयुर्वेदिक अस्पताल होगा जहां पे एनिमा की सुविधा ना हो या ये मुफ्त ना हो। अगर सरकारी अस्पतालों में एनिमा की सुविधा फ्री में नहीं दी जा रही, मुफ्त में नहीं दी जा रही है, तो आप इसकी शिकायत भी कर सकते हैं। एनिमा के फ़ायदे के बारे में बताया तो आप सभी को पता है कि पेट हर समस्या की जड़ है। जो भी प्रॉब्लम हमारे शरीर में होती है, तो अगर हमारा पेट, हमारी आंतें अच्छे से साफ रहेंगी तो बहुत सारी समस्याएं अपने आप दूर हो जाएंगी। जैसे हमारी स्किन रिलेटिव, हमारे हेयर रिलेटिव प्रॉब्लम्स। इसके अलावा एनिमा ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाने का भी काम करता है। पेट साफ होने से सारा दिन हमारा शरीर ऊर्जावान रहेगा और अगर अनिद्रा की समस्या से आप जूझ रहे हो तो आपको नींद भी बहुत अच्छी आने वाली है। आप एनिमा आंतों की सफाई के लिए करवा सकते हैं। नुकसान की बात करें तो हर चीज़ की अति नुकसानदेह है और एनिमा कभी घर में हमें ट्राई नहीं करना चाहिए। दोस्तों, कुछ तरीके हैं एनिमा घर में भी ट्राई करने के, बट वो डिफरेंट वे है, डिफरेंट तरीके होते हैं उसे इस्तेमाल करने का। अगर आप चाहते हैं कि मैं वो तरीके भी आप लोग के साथ शेयर करूं तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। अभी जो तरीका मैंने आप लोग के साथ शेयर किया, ये एक जनरल तरीका है, यानी अस्पताल में जाकर आप एनिमा करवा सकते हैं। और हाँ, एनिमा जब भी करवाइए तो डॉक्टर के संपर्क में हमेशा रहिए। क्या फ़ायदा हो रहा है, क्या नुकसान हो रहा है, अपने डॉक्टर के साथ ज़रूर शेयर करिए। दोस्तों, अगर आज का वीडियो आपको यूजफुल लगे तो यूजफुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा इसे अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर करना। दोस्तों, पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो ताकि मेरे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अगर आपके मन में इस वीडियो को लेकर कोई भी सवाल है, एनिमा को लेकर कोई भी सवाल है तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर पूछेगा, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूंगी। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।